हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए pick a card reading. आज का हमारा टॉपिक है have you met the one. And देखिए, ये मेरा सेकंड चैनल है। फर्स्ट चैनल है Kiran Shahppuri Occultt Empress, जिसमें मैं हर वीक साप्ताहिक राशिफल और हर मंथ आपके ज़ोडिएक साइन के हिसाब से monthly love tarot readings upload करती हूँ। और अगर आप इन टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरे फर्स्ट चैनल को विजिट कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो ज़रूर चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर आप personal session बुक कराना चाहते हैं तो मेरी कॉन्टैक्ट इन्फो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप शॉर्ट रील्स में इंटरेस्टेड हैं, आप रिलेशनशिप टिप्स में इंटरेस्टेड हैं, आप अपडेट्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी फॉलो कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसको ज़रूर आप चेक कर लिया करें। तो चलिए जी, आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। एंड देखिए, यहाँ पे सबके माइंड में डिफरेंट कॉन्सेप्ट हो सकता है अबाउट मीटिंग THE ONE. कुछ के लिए हो सकता है कि अभी तक आप अपने फ्यूचर स्पाउस से मिले हैं या नहीं मिले हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने soulmate से अभी तक आप मिले हैं या नहीं मिले हैं। कुछ के लिए twinflame हो सकता है। तो देखिए, जो भी आपके माइंड में है, आपने आंखें बंद करके उसी चीज़ को विजुलाइज करना है और आंखें खोल के इन तीनों में से जो भी पाइल आपको सबसे पहले दिखता है या फिर आप सबसे पहले अट्रैक्ट होते हैं, उसको आपने बिना कंफ्यूजन के चूज़ कर लेना है। तो देखिए, फर्स्ट पाइल में हमारे पास Green Candle है, सेकंड पाइल में हमारे पास वाइट एंड Black Candle है एंड थर्ड पाइल में हमारे पास बेज एंड ब्राउन कैंडल है। तो फिर से देखिए, आप आंखें बंद करें, अपने you know होने वाले पार्टनर, soulmate, twinflame या जो भी आप सोच रहे हैं उनको सोचें, आंखें खोल के जो भी पाइल आपको अट्रैक्ट करता है आप उसको चूज़ कर लें। एंड देखिए, ये टाइमलेस रीडिंग है, जब भी भी ये सवाल आपके माइंड में आता है, ये रीडिंग आपके सामने आती है, तो आपके सवाल का जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकता है। तो चलिए जी, शुरू करते हैं आपकी रीडिंग। और अगर आपने पाइल वन यानी कि Green Candle को चूज़ किया है तो आपके कार्ड्स मेरे सामने हैं। पाइल वन, चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। Have you met the one? और जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मेरे सामने दो पाइल्स हैं। फर्स्ट पाइल में हम आपकी करंट सिचुएशन को देखेंगे एंड सेकंड पाइल में आपके सवाल के जवाब को देखेंगे कि अभी तक आप उनसे मिले हैं या नहीं मिले हैं और इसी के रिगार्डिंग आगे क्या होने वाला है। तो देखिए, इस पाइल को हम बाद में देखेंगे, अभी हम आपकी करंट सिचुएशन देख लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पे protection, yes, chance, not enough, photograph and the phoenix के कार्ड्स हैं। राइट अबाउट से king of cups, queen of cups and justice के कार्ड्स हैं। तो देखिए, यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं king of cups and queen of cups. और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, किंग एंड क्वीन एक दूसरे को देख रहे हैं, यानी कि एक कार्ड रिवर्स नहीं है एंड कप्स कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, love की बात करते हैं और इन कार्ड्स के हिसाब से या तो किसी के लिए एक प्यार मोहब्बत आप महसूस कर रहे हैं पाइल वन, बहुत इमोशनल बहुत सेंटिमेंटल भी हैं, या फिर आप प्रॉपरली किसी रिलेशनशिप में हैं। लेकिन देखिए अभी रिलेशनशिप में कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। इसके बावजूद कि एक प्यार है, एक मोहब्बत है। करंटली देखिए जस्टिस का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग चीज़ों को देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा लॉजिकली हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कहीं यहाँ पर नॉट इनफ का कार्ड कहता है कि जो भी इस रिलेशनशिप में हो रहा है कहीं आप दोनों के लिए ही वो सफिशिएंट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, एक मिसिंग फीलिंग रहती हुई दिख रही है, या मैं कह सकती हूँ कि कंप्लीट हैप्पीनेस, कंप्लीट जॉय नहीं है, कोई चीज़ परेशान कर रही है। इस कार्ड में लिखा हुआ है frustration in relationship, self sabotage, jealousy, ego issues, lack of confidence. और यही मसले आप लोगों के लिए पाइल वन रहते हुए दिख रहे हैं। यानी कि कुछ के लिए हो सकता है कि एक जेलेसी पाइल वन या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर आपके पार्टनर महसूस कर रहे हैं, और इसी की ही वजह से या फिर अदरवाइज़ भी इतना कॉन्फिडेंट आप चीज़ों को लेकर नहीं हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने कनेक्शन को लेकर इतने कॉन्फिडेंट नहीं हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपके पार्टनर आपको लेकर इतने कॉन्फिडेंट नहीं हैं। और देखिए कहीं छोटे-मोटे इश्यूज़, छोटे-मोटे मसले ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि देखिए इस कार्ड में सेल्फ सेबोटाज भी लिखा हुआ है और इसका मतलब यही होता है कि जो भी हो रहा है कहीं उससे आप दोनों खुद का नुकसान कर रहे हैं। हिंदी में एक कहावत है ना, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना, तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए फोटोग्राफ का कार्ड कहता है जब भी भी आप लोग एक दूसरे के साथ नहीं होते हैं, दूर होते हैं, तो एक दूसरे को मिस करते हैं, याद करते हैं और कहीं एक दूसरे की पिक्चर्स सोशल मीडिया पे देखते हैं या फिर जो भी पिक्चर्स आपके पास हैं उनको देखते हैं। और यहाँ पे द फिनिक्स का कार्ड कहता है इसीलिए शायद एक फ्रेश बिगनिंग आप इस रिलेशनशिप के लिए या फिर अपनी पर्सनल लाइफ के लिए चाहते हुए दिख रहे हैं। और ज़्यादा देखिए मुझे दिख रहा है कि इस रिलेशनशिप को आप फिर से नए सिरे से स्टार्ट करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि इस रिलेशनशिप को एंड करके एक नए सिरे से अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करना चाह रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग होती है, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है, लेकिन अगेन मैं कहूँगी ज़्यादा मुझे लग रहा है कि इस रिलेशनशिप को नए सिरे से आप स्टार्ट करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए चांस का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है।
कि आप या फिर आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को सेकंड चांस देना चाह रहे हैं, फिर से चीज़ों को ट्राई करना चाह रहे हैं। येस का कार्ड भी देखिए इसी चीज़ को अगेन मैं कहूँगी कंफर्म करता है। फिर से इस रिलेशनशिप में एक रिकन्सिलिएशन चाह रहे हैं, फिर से एक दूसरे के साथ आना चाह रहे हैं। और यहाँ पे प्रोटेक्शन का कार्ड कहता है कि इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, इस रिलेशनशिप को you know again मैं कहूँगी बचाना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं पाइल वन की आपका जवाब क्या है कि अभी तक आप उनसे मिले हैं या नहीं मिले हैं। तो देखिए यहाँ पर healing heart, sudden freedom, addiction, twinflame, date, Rider Waite से four of wands, five of cups reverse and ten of swords reverse के कार्ड्स हैं। और देखिए ये कार्ड्स आपके सवाल के जवाब के लिए हैं और यहाँ पर सन का कार्ड बहुत ही क्लियर यस कहता है। तो देखिए जो भी आपने रीडिंग के स्टार्टिंग में सोचा था, अगर आपने सोचा था कि भाई आपके फ्यूचर स्पाउस होंगे या नहीं होंगे तो उसका आंसर यस है। अगर आपने सोचा था ये आपके soulmate हैं या नहीं है, उसका आंसर यस है। आपने twinflame सोचा था तो भी उसका आंसर यस है। अगेन देखिए जो भी आपने सोचा था यहाँ पर आंसर यस है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे twinflame का कार्ड है तो twinflame की पॉसिबिलिटी एक मुझे ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज़ आप दोनों के बीच में करंटली चल रहे हैं वो कहीं रिजॉल्व हो जाएंगे। एक कंपेनियनशिप, एक टुगेदरनेस आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है, क्योंकि ये कार्ड शादी का भी होता है, एंगेजमेंट का भी होता है, रीयूनियन का भी होता है। तो देखिए इस तरीके की चीज़ें आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन देखिए एक कंप्लीट सेटिस्फेक्शन, एक कंप्लीट हैप्पीनेस, एक कंप्लीट जॉय नहीं आप लोग महसूस कर रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह रहे हैं और आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक जो भी पॉजिटिव है, जो भी अच्छी चीज़ें इस रिलेशनशिप में हैं उसके ऊपर फोकस करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा आप कर रहे हैं पाइल वन तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि देखिए इस पूरी ही दुनिया में एक भी ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कोई इशू ना हो, जिसकी लाइफ में कोई मसला ना हो। और जब हम इस चीज़ को समझ लेते हैं, इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो हमारी लाइफ ईजी हो जाती है। और जब हम इन्हीं चीज़ों से जूझते रहते हैं, लड़ते रहते हैं, तो हम ही कहीं अपनी लाइफ को डिफ़िकल्ट बनाते हैं या कॉम्प्लिकेट करते हैं। तो यहाँ पे फिर से देखिए आप कहीं पॉजिटिव चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पे ten of wands, sorry ten of swords reverse का कार्ड कहता है कि या तो देखिए रिलेशनशिप आगे जाके किसी लेवल पे किसी तरीके से एंड होगा, या फिर देखिए जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं वो कहीं एंड होते हुए दिख रहे हैं। और हमने प्रीवियस आपकी करंट सिचुएशन में देखा भी था कि आप लोग एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो ज़्यादा मुझे दिख रहा है पाइल वन जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं उसको एंड करके एक नई बिगनिंग आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पर हीलिंग हार्ट का कार्ड कह रहा है कि एक हीलिंग आप लोग करना चाह रहे हैं इस रिलेशनशिप की, या फिर देखिए कोई चीज़ आपको हर्ट करी, आपके पार्टनर को हर्ट करी, उसको भी अगेन मैं कहूँगी हील करना चाह रहे हैं और सडन चेंजेस इस रिलेशनशिप में आते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे एडिक्शन एंड फ्रीडम के कार्ड्स हैं, तो बहुत ही क्लियरली कार्ड्स आपको मैसेज दे रहे हैं कि बहुत ज़्यादा आगे जाके यहाँ हो सकता है पाइल वन अभी भी एक एडिक्शन आपको आपके पार्टनर की या आपके पार्टनर को आपकी हो। और मैंने हमेशा कहा है कि एडिक्शन चाहे कितनी भी अच्छी चीज़ की हो वो हमें परेशान करती है, क्योंकि देखिए एडिक्शन का मतलब ये होता है कि हम उस चीज़ के ग़ुलाम बन गए और कभी भी हमें you know slave नहीं किसी भी चीज़ का बनना चाहिए, अपना कंट्रोल अपने हाथ में रखना चाहिए। तो देखिए इस चीज़ का ख्याल रखें। यहाँ पे एडिक्शन के साथ फ्रीडम का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि एक हेल्दी स्पेस ज़रूर आप खुद के लिए, अपने पार्टनर के लिए रखें, क्योंकि इसकी वजह से भी आगे जाके इश्यूज़ और मसले हो सकते हैं, या फिर यही एक मसला, यही एक इशू इस रिलेशनशिप में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे डेट का कार्ड भी क्लियरली कहता है कि आप दोनों एक दूसरे से मिल रहे हैं, आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, ये रिलेशनशिप आगे बढ़ रहा है और जो भी प्रॉब्लम्स थी, जो भी मसले थे, जो भी इश्यूज़ थे, वो कहीं एंड होते हुए दिख रहे हैं। एक फ्रेश स्टार्ट आप लोग करना चाह रहे हैं या फिर एक फ्रेश स्टार्ट हो रही है। लेकिन देखिए कुछ पाइल वन के लिए स्पेसिफिकली जिन्होंने twinflame सोच के ये रीडिंग देखी है, उनके लिए देखिए हो सकता है कि ये रिलेशनशिप ही आगे एंड हो, क्योंकि देखिए आपको पता ही होगा कि twinflame से हम मिलते हैं लेकिन हमारा यूनियन नहीं पॉसिबल होता है। तो आपके लिए देखिए हो सकता है कि ये रिलेशनशिप एंड होगा और फिर आप नए सिरे से अपनी लाइफ को शुरू करेंगे। हालांकि अभी जो मसले हैं, अभी जो इश्यूज़ हैं, वो कहीं देखिए सॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, वो कहीं ठीक होते हुए दिख रहे हैं। आप दोनों के बीच में एक पैचअप रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। लेकिन अगेन मैं कहूँगी जिन लोगों ने twinflame सोच के ये रीडिंग देखी है, आपका रिलेशनशिप ऑन एंड ऑफ होता रहेगा। एंड आपके सवाल का जवाब यही है कि यस, ये आपके twinflame हैं। और देखिए यहाँ पर अगेन मैं कहूँगी अगर आपने फ्यूचर स्पाउस सोचा है या फिर soulmate सोचा है तो आपका भी सवाल यस है। लेकिन आपके लिए यहाँ पे रीडिंग यही है कि जो भी चीज़ें आप लोगों को परेशान कर रही हैं या फिर इस रिलेशनशिप में मसले क्रिएट कर रही हैं, वो एंड होंगी, एक फ्रेश स्टार्ट होगी। और कहीं देखिए मैरिज, शादी, रीयूनियन या फिर एंगेजमेंट, लिव इन आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। तो ये थी पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग। एंड अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपने पाइल टू यानी कि वाइट एंड Black Candle को चूज़ किया है तो आपके कार्ड्स मेरे सामने हैं। पाइल टू, चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। Have you met the one और नॉट। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने यहाँ पे दो पाइल्स हैं। फर्स्ट पाइल में हम आपकी करंट सिचुएशन देखेंगे एंड सेकंड पाइल में हम आपके सवाल के जवाब को देखेंगे कि अभी तक आप उनसे मिले हैं या नहीं मिले हैं। और देखिए इसी से रिलेटेड आपकी लाइफ में आगे क्या होगा इसको भी हम इसी पाइल में देखेंगे। एंड सबसे पहले हम करंट सिचुएशन को देखते हैं। तो देखिए करंट सिचुएशन के लिए यहाँ पे long distance love, tough love, रेंदोवेज के कार्ड्स हैं। ओरेकल से stabbed at the back, heart with the key, abundance के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से the magician, five of wands and the tower के कार्ड्स हैं। तो देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि करंटली बहुत एक tough situation, tough circumstance, tough emotion से आप गुजर रहे हैं। यहाँ पर टॉवर का कार्ड कहता है कि बहुत एक उथल पुथल, बहुत एक इंस्टेबिलिटी, बहुत एक अनसेटलिंग सी एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर कर सकते हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन देखिए ज़्यादातर कार्ड्स कह रहे हैं कि बहुत एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी इमोशंस, कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज में आप रह रहे हैं। पीछे या करंटली किसी चीज़ को लेकर एक सफोकेशन भी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए आप इसमें से हर हाल में बाहर निकलना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ही शिद्दत से, बहुत ही प्यार से आपने इस रिलेशनशिप को बनाया था या किसी चीज़ को बनाया था और वो कहीं बिखरता हुआ आपको दिख रहा है, वो कहीं टूटता हुआ आपको दिख रहा है। अगेन देखिए सिचुएशन सबके लिए डिफर कर सकती है, लेकिन यहाँ पे stabbed at the back magician के कार्ड्स कहते हैं कि अगर आप पीछे किसी के साथ रिलेशनशिप में थे या करंटली अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट कर रहे हैं, बहुत डिप्लोमेटिकली आपके साथ चल रहे हैं, उनकी इंटेंशंस फेयर नहीं हैं, उनके मोटिव्स फेयर नहीं हैं। और कहीं देखिए इस चीज़ का एहसास आपको भी हो रहा है कि वो आपको यूज़ कर रहे हैं, उन्होंने आपको धोखा दिया है, उन्होंने आपके साथ चीटिंग करी है। और इसीलिए देखिए यहाँ पर अदरवाइज़ भी बहुत एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। लेकिन देखिए फिर भी कम्प्लीटली आप उनसे डिस्कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, कम्प्लीटली आप you know overcome नहीं इन्हीं फीलिंग्स इमोशंस को कर पा रहे हैं। अगेन देखिए यहाँ पे टफ love का कार्ड कहता है कि बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन से आप गुजरे हैं, बहुत ज़्यादा आप हर्ट हुए हैं, बहुत ज़्यादा आपने चोट खाई है या फिर करंटली भी ऐसी ही सिचुएशन है। और हो सकता है कि आपने बहुत will power determination के साथ चीज़ों को डील किया हो, आपने हिम्मत ना हारी हो, लेकिन अभी कहीं आप you know give up करते हुए दिख रहे हैं। आपको लग रहा है कि बस अब बहुत हो गया, अब इससे ज़्यादा स्ट्रेंथ, इससे ज़्यादा स्टैमिना आपके अंदर नहीं है इस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने का। और देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी लॉन्ग डिस्टेंस का कार्ड कहता है कि एक डिस्टेंस या तो आप दोनों के बीच में आ रहा है या फिर ये सब इश्यूज़ इसीलिए हुए क्योंकि ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप था। लेकिन देखिए कहीं ये चीज़ इस चीज़ को जस्टिफाई नहीं करती है, क्योंकि यहाँ पे cheating, sorry stabbed at the back and magician के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि जिनके साथ भी आप रिलेशनशिप में थे उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स कहीं you know अच्छे नहीं थे, ठीक नहीं थे, वो शुरू से ही आपको मैनिपुलेट कर रहे थे। और देखिए जिस भी सिचुएशन में करंटली आप हों, पाइल टू, यहाँ पे रेंडोविज एंड अबंडेंस के कार्ड्स कहते हैं कि आपको कंप्लीट फेथ है, जो आपके लिए बने हैं, जो आपके soulmate हैं, twinflame हैं या फिर आपके फ्यूचर स्पाउस हैं, वो आपको ज़रूर मिलेंगे। और एक अबंडेंस एनर्जीज, एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक love आपकी लाइफ में ज़रूर लेकर आएंगे। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी पाइल टू, जब हम एक बहुत स्ट्रॉन्ग फेथ रखते हैं तो डेफिनेटली हम उन चीज़ों को मैनिफेस्ट भी कर पाते हैं। एंड अब देखते हैं पाइल टू कि क्या आप अभी तक उन्हें मिले हैं या नहीं मिले हैं और इसी से ही रिलेटेड आगे क्या होगा। तो देखिए ये आपके सवाल का जवाब है। और यहाँ पे kiss and tell, coffee cup and page of cups के कार्ड्स कहते हैं यस आप उनको मिल चुके हैं, लेकिन देखिए ये वो इंसान नहीं है जिनके साथ आप अभी रिलेशनशिप में हैं या फिर पीछे रिलेशनशिप में थे जिन्होंने आपके साथ चीटिंग करी या फिर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से अनफेयर थे, क्योंकि यहाँ पे पेज ऑफ कप्स के साथ बहुत ही क्लियरली न्यू love का कार्ड है। तो देखिए अगेन मैं कहूँगी आप मिल चुके हैं लेकिन अभी तक आप उनके साथ रिलेशनशिप में नहीं रहे हैं, वो आपके लिए एक न्यू love होंगे। एंड देखिए कहीं इस टॉक्सिक एनर्जीज़ जो आपने पीछे महसूस करी हैं उनसे आपको बाहर निकालने में आपकी हेल्प करेंगे। एंड यहाँ पे destiny point, love, the golden mirror, girl talk के कार्ड्स कहते हैं कि अभी करंटली उनसे आपकी बातचीत हो रही है। यहाँ पर देखिए कॉफ़ी कप का भी कार्ड कहता है कि आप उनसे बात करते हैं, हो सकता है कि आपकी उनके साथ बहुत अच्छी फ्रेंडशिप हो और वो आपको बहुत अच्छे से गाइड करते हों, उनसे बात करके आपको बहुत अच्छा लगता हो। एंड देखिए ये भी हो सकता है कि वो आपको love करते हैं लेकिन आपके मन में अभी उनके लिए वो अट्रैक्शन नहीं है, वो फीलिंग्स नहीं है। कुछ पाइल टू के लिए हो सकता है कि आप भी किसी लेवल पे जानते हैं कि उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं। कुछ पाइल टू के लिए हो सकता है कि आप एकदम से इग्नोरेंट हैं, आपको उनकी फीलिंग्स का नहीं पता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे द गोल्डन मिरर का कार्ड वन साइडेड रिलेशनशिप की भी बात करता है। तो देखिए ये एक वन साइडेड रिलेशनशिप उनकी तरफ से रह सकता है। और देखिए यहाँ पे love का कार्ड कहता है कि वो आपको बहुत love करते हैं। एक देखिए अनकंडीशनल love हम कह सकते हैं उनके मन में आपके लिए है, बहुत इमोशंस हैं, बहुत फीलिंग्स हैं। और देखिए यहाँ पे स्टार का कार्ड कहता है कि उनसे बात करके आपको बहुत एक पॉजिटिविटी मिलती है, आप बहुत चार्ज्ड अप हो जाते हैं, आपको बहुत अच्छी फीलिंग होती है। और जो भी आपके मसले होते हैं, जो भी इश्यूज़ आपके होते हैं, कहीं वो आपको उनमें से बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। कहीं देखिए एक क्लैरिटी आपको अपनी प्रॉब्लम्स को लेकर उनसे मिलकर आती है, या मैं कहूँगी कि वो बहुत ही पॉजिटिव किस्म के इंसान हैं, हमेशा you know अच्छी बातें करते हैं, हमेशा एक अगेन मैं कहूँगी पॉजिटिव बातें करते हैं, बहुत ट्रांसपेरेंट हैं, बिल्कुल भी किसी चीज़ को छुपाते नहीं हैं। एंड देखिए बहुत ज़्यादा एफर्ट, बहुत ज़्यादा एक मेहनती भी वो इंसान हैं अपनी लाइफ में जो भी वो करते हैं। और हो सकता है कि इस फ्रेंडशिप के लिए भी वो बहुत एफर्ट करते हों। और पाइल टू ये आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे उनकी फ्रेंडशिप आपके लिए बहुत अहम है, उनकी प्रेजेंस आपके लिए बहुत अहम है। और हो सकता है पाइल टू आपके मन में भी उनके लिए फीलिंग्स हो, लेकिन आप इग्नोरेंट हैं, अभी तक आपके मन में वो अवेयरनेस नहीं है कि भाई आपके मन में भी अगेन उनके लिए अट्रैक्शन है, क्योंकि आप पुराने रिलेशनशिप में ही इतना चोट खाए हुए हैं कि नए रिलेशनशिप के लिए अभी आप नहीं सोच पा रहे हैं, नए रिलेशनशिप पे आप नहीं फोकस कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी पाइल टू कि जब हमें कोई अच्छा इंसान मिलता है तो हमें उसकी एक तो वैल्यू करनी चाहिए और हमें उसको जल्दी-जल्दी नहीं छोड़ना चाहिए, या फिर मैं कहूँगी फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए, क्योंकि देखिए ऐसे इंसान बहुत मुश्किल से मिलते हैं, बहुत कम मिलते हैं। तो देखिए नटशेल में यहाँ पे कार्ड्स यही कह रहे हैं कि यस आप उनको मिल चुके हैं, लेकिन अभी आप उनके साथ रिलेशनशिप में नहीं हैं। और देखिए आप कहीं मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है पाइल टू कि अवेयर नहीं है कि आपके मन में उनके लिए क्या फीलिंग्स हैं, या फिर आपके मन में अभी उस तरीके की फीलिंग्स उनके लिए नहीं है, लेकिन उनके मन में डेफिनेटली देखिए एक फीलिंग्स, एक इमोशंस दिख रही हैं। हो सकता है कि अभी एक फ्रेंडशिप है, एक रिस्पेक्ट है, या फिर किसी भी लेवल पे एक कैजुअल आपकी और उनकी बातचीत होती है, कैजुअल आप लोग कॉफ़ी पे जाते हैं, कैजुअल आप लोग you know lunch पे जाते हैं, बातचीत करते हैं। एंड देखिए यहाँ पे डेस्टिनी पॉइंट का कार्ड कहता है कि हो सकता है फ्यूचर में आप अपने आप को उस मकाम पे पाएँ जहाँ पे आपको डिसीजन लेना है, आपको क्या करना है। और देखिए मैं आपको यही कहूँगी पाइल टू कि आप जो भी डिसीजन लें आप इस चीज़ को ज़रूर अगेन कंसिडर करें कि अच्छे इंसान मुश्किल से मिलते हैं और उनको हमें जल्दी जल्दी नहीं छोड़ना चाहिए। और अगर आपको भी लगे कि इस इंसान के मन में आपके लिए रिस्पेक्ट है, आपके लिए एक you know सच्चा प्यार है, सच्ची मोहब्बत है, तो आप इनके साथ अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं, आप एक नया you know phase अपनी लाइफ का शुरू करें। और देखिए यहाँ पे किस एंड टेल का भी कार्ड कहता है कि आप अपनी फीलिंग्स उनको एक्सप्रेस करें, या फिर हो सकता है कि देखिए वो आगे जाके अपनी फीलिंग्स आपको एक्सप्रेस करेंगे और वही वो इंसान हैं जिनको आप ढूंढ रहे हैं। तो ये थी पाइल टू आपकी रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि बेज एंड ब्राउन कैंडल को चूज़ किया है तो आपके कार्ड्स मेरे सामने हैं पाइल थ्री। चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं, have you met the one और नॉट। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने यहाँ पे दो पाइल्स हैं। फर्स्ट पाइल में हम आपकी करंट सिचुएशन देखेंगे एंड सेकंड पाइल में हम आपके सवाल के जवाब को देखेंगे कि अभी तक आप उनसे मिले हैं या नहीं मिले हैं और इसी से ही रिलेटेड आगे क्या होगा। तो देखिए इस पाइल को हम बाद में देखेंगे, सबसे पहले हम आपकी करंट एनर्जीज या फिर करंट सिचुएशन को देखेंगे। और करंट सिचुएशन के लिए यहाँ पर missing you, ladies night out, surrender, hammer, lightning, self indulgence के कार्ड्स हैं। राइडर वेट से ace of cups, five of swords and queen of swords के कार्ड्स हैं। और देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं ace of cups and five of swords. और ये कार्ड्स कहते हैं कि किसी के साथ पीछे या करेंटली आप रिलेशनशिप में थे या हैं और बहुत सीरियस लेवल पे ये रिलेशनशिप था जहाँ पे एक कमिटमेंट थी या फिर शादी एंगेजमेंट की बातें चल रही थी, या फिर कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपकी एंगेजमेंट ही हो गई थी, आपकी शादी फिक्स हो गई थी और कहीं देखिए यही चीज़ें ब्रेक होती हुई दिख रही हैं। इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी मसले, काफ़ी इश्यूज रहते हुए दिख रहे हैं। एंड फिर से मैं कहूँगी लिटरली you know एक ब्रेकअप के लेवल पर ये रिलेशनशिप आ चुका है और आपको ऐसे लग रहा है पाइल थ्री की बहुत ही you know आपके साथ गलत हुआ है, आपके साथ एक तरीके की चीटिंग हुई है, अनफेयर चीज़ें हुई हैं। और देखिए ये सब के लिए डिफ़र करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके पार्टनर आपके लिए अनफेयर रहे, कुछ के लिए सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस हो सकती हैं, कुछ के लिए आपके फैमिली मेम्बर्स, आपके पार्टनर के फैमिली मेम्बर्स हो सकता है अनफेयर रहे हों। तो देखिए कोई भी रीज़न हो सकता है यहाँ पे करेंटली एक चीटिंग, एक अनफेयर एनर्जीज, एक किसी तरीके का इनजस्टिस आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं।
और हो सकता है ये सब चीज़ें बहुत ही सडनली हुई हों, आपने बिल्कुल एक्सपेक्ट ही नहीं किया था, आपको बिल्कुल उम्मीद ही नहीं थी और आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है इस चीज़ को एब्जॉर्ब करना, इस चीज़ को एक्सेप्ट करना। आपको एकदम से हो सकता है काफ़ी शॉक लगा हो इस चीज़ को जानकर। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं इस ब्रेकअप के, इस इश्यूज़, इन मसलों के। लेकिन यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कोई फीमेल इसकी वजह रह सकती हैं या फिर किसी फीमेल का हाथ इन सब चीज़ों में रह सकता है। ये फीमेल पाइल थ्री आपकी तरफ से भी हो सकती हैं, आपके पार्टनर की तरफ से भी हो सकती हैं और अगेन देखिए कोई भी हो सकती हैं। आपके पार्टनर की मदर हो सकती हैं, फ्रेंड हो सकती हैं, सिस्टर हो सकती हैं, कुलीग हो सकती हैं, कोई भी हो सकती हैं। और कुछ के लिए देखिए आपकी ही pile three queen of swords वाली एनर्जीज हो सकती हैं, जहाँ पे अब आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। इस हर्ट के बाद, इस मसले के बाद आपको ऐसे लग रहा है कि बस अब आप अपने दिल की नहीं सुनेंगे, अब आप किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी इंसान के लिए बियॉन्ड द पॉइंट इमोशनल नहीं होंगे, सेंटिमेंटल नहीं होंगे। अब आप बहुत ज़्यादा माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और हैमर का कार्ड भी कहीं देखिए ब्रेकअप की बात करता है, कहीं किसी चीज़ के टूटने की बात करता है और उसको फिर से बनाने की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप इस वक्त महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पर मिसिंग you का कार्ड कहता है कि जितना भी आप लॉजिकली चीज़ों को डील करें, जितना भी आप माइंड से चीज़ों को परसीव करें या देखने की कोशिश करें, अभी भी आप उनको मिस करते हैं। आप कम्प्लीटली कहीं इस चीज़ से ओवरकम नहीं कर पाए हैं। हालांकि देखिए आप कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे लेडीज़ नाइट आउट का कार्ड कहता है आप अपने फ्रेंड्स से ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आप ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ज़्यादा you know लोगों से मिल रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, गेट टुगेदर कर रहे हैं, ताकि आपका माइंड डिविएट हो। और कहीं देखिए आप यूनिवर्स पे कंप्लीट सरेंडर करते हुए, कंप्लीट फेथ करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और एक फ्रेश स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। एंड अब देखते हैं पाइल थ्री कि अभी तक आप उनसे मिले हैं या नहीं मिले हैं और इसी से ही रिलेटेड आगे क्या रहेगा। तो देखिए आंसर के लिए यहाँ पे royal crown, heart broke and nine of pentacles के कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कह रहे हैं कि अभी तक आप उनसे नहीं मिले हैं। और अभी करंटली देखिए अगेन ये कार्ड्स कहते हैं कि आपके लिए आपका सेल्फ बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड यस देखिए पिछले कार्ड्स में सेल्फ इंटेलिजेंस के कार्ड को मैं रीड करना भूल गई। तो देखिए पीछे भी हमने देखा था कि आप खुद के ऊपर बहुत फोकस करना चाहते हैं। हो सकता है जो पीछे रिलेशनशिप था उसमें आपने अपने सेल्फ को बहुत इग्नोर किया, अपने आप को बहुत बैक सीट पे रखा, जिसकी वजह से आप बहुत हर्ट हुए और अब आपको ऐसा लग रहा है कि बस अब बहुत हो गया, आप खुद को प्रायोरिटाइज करना चाहते हैं, खुद पे फोकस करना चाहते हैं, खुद पे वर्क करना चाहते हैं। और यहाँ पे भी देखिए royal crown and nine of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि आप अब you know independent होना चाहते हैं, इमोशनली, मेंटली, फिजिकली, किसी के ऊपर भी आप डिपेंड नहीं होना चाह रहे हैं। आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट आपके लिए बहुत अहम रह रही है, उसको आप हर हाल में मेंटेन करना चाह रहे हैं और फिर से आप कुछ भी ऐसा नहीं करना चाह रहे हैं जिससे कि आपका दिल टूटे, जिससे कि आप परेशान हो, जिससे कि आप दुखी हों। एंड आप देखते हैं कि इसी से ही रिलेटेड आगे क्या होगा, यानी कि फ्यूचर में आप उनसे मिलने मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पे wishes, triangle, choice, wedding rings, boat, engagement ring के कार्ड्स हैं, the lovers, seven of pentacles and ten of wands के कार्ड्स हैं। तो देखिए यहाँ पर लवर्स एंड विशेस के कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि डेफिनेटली आप उनसे मिलेंगे। एंड देखिए अगर आपने शादी के बारे में सोचा है या फिर twinflame के बारे में सोचा है, soulmate के बारे में सोचा है, जो भी सोच के आपने ये रीडिंग देख, देख रहे हैं, आपका सवाल का जवाब है कि फ्यूचर में आप मिलेंगे, अभी तक आप नहीं मिले हैं। और यहाँ पे देखिए लवर्स का कार्ड ज़्यादा एक soulmate वाली एनर्जीज़ की बात करता है और जिस तरीके की आपकी विश थी, जो भी आपकी डिज़ायर थी, वो कहीं मैनिफेस्ट होती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए हो सकता है जब आप उनसे मिलें या फिर आगे जाके उनके साथ एक थर्ड पार्टी सिचुएशन रहे। ये थर्ड पार्टी किसी भी तरीके की हो सकती है। देखिए आपके फैमिली का कोई मेंबर हो सकता है, आपके पार्टनर का कोई family member, loved one, close one हो सकता है, या फिर आपकी लाइफ में हो सकता है कोई पहले से ही हो या उनकी लाइफ में कोई पहले से ही हो। और जब आप लोग एक दूसरे से मिलें तो आपको ऐसे लगे कि भाई जिनको आप ढूंढ रहे थे ये तो वही हैं, और आपका ऐसा मन करे कि भाई इनके साथ ही आप आगे अपनी ज़िंदगी को लेकर जाना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे वेडिंग रिंग्स, एंगेजमेंट के कार्ड्स बहुत ही क्लियरली कहते हैं कि आप जब उनसे मिलेंगे तो आपको ऐसे लगेगा कि भाई इनके साथ ही आप अपनी बाकी की ज़िंदगी बिताना चाहते हैं। और अगेन देखिए यही वो इंसान है जिनको आप ढूंढ रहे हैं या रहे थे। लेकिन देखिए फिर से मैं कहूँगी एक थर्ड पार्टी सिचुएशन उनके साथ रहती हुई दिख रही है। और फिर से देखिए आपकी तरफ से भी हो सकती है, उनकी तरफ से भी हो सकती है, जहाँ पे हो सकता है आपको या उनको कुछ चॉइस लेनी पड़े, कुछ डिसीजंस लेने पड़े। और देखिए यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा मुश्किल आपके लिए या उनके लिए डिसीजन लेना रह सकता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक सोच रहे हैं, जिसकी वजह से एक प्रेशर भी बन रहा है, जिसकी वजह से एक टेंशन भी बिल्डअप हो रही है। लेकिन देखिए क्योंकि यहाँ पर boat, wedding rings and engagement ring के कार्ड्स हैं, तो बहुत ही क्लियरली कार्ड्स कहते हैं जो भी इश्यूज, जो भी मसले रहें, आप दोनों ही इनको ओवरकम कर पाएंगे और इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाएंगे और आपकी उनके साथ शादी, इंगेजमेंट होने की बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ रहती हुई दिख रही हैं। तो ये था पाइल थ्री आपकी रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।